नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी सीजीएल के रिगार्डिंग। SSC CGL one tier one क्या कट ऑफ रह सकती है, टायर टू एग्जाम कब तक होगा, किन लोगों को प्रिपरेशन करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए, अगर हम बात करें सीजीएल टायर वन की, तो टायर वन का रिजल्ट जो है वो आपका नवंबर मंथ में आ जाएगा दोस्तों। फिफ्टीन नवंबर से पहले पहले चांसेस हैं और लगभग हो सकता है आपका एग्ज़ाम दिसंबर मंथ में। अब काफ़ी लोग ऐसे सोच सकते हैं कि दिसंबर मंथ में जो एग्ज़ाम है वो रेलवे के एग्ज़ाम होंगे, तो फिर आपका सीजीएल टायर टू कैसे होगा। तो देखिए दोस्तों, बीच बीच में गैप है, आपने देखा भी होगा, अगर कैलेंडर आप रेलवे का कैलेंडर देखोगे तो बीच बीच में गैप दिया हुआ है, कहीं कहीं दिन का और कहीं कहीं जगह गैप है। तो उन गैप में जो है आपका सीजीएल टायर टू भी हो जाएगा, क्योंकि इतना ज़्यादा उसमें टाइम नहीं लगने वाला। पिछली बार जब लगभग आपके चार लाख के आसपास स्टूडेंट्स पास हुए थे, तीन चार दिन में एग्ज़ाम हो चुका था, और अब की बार भी दो या तीन दिन में एग्ज़ाम आपका हो सकता है अगर अच्छे खासे स्टूडेंट्स पास किए गए तो। अगर हम बात करें टायर वन कट ऑफ के रिगार्डिंग, अगर जनरल कैटेगरी की बात करें दोस्तों, अगर आपके 135 नंबर बन जाएँ जनरल कैटेगरी में, ओबीसी कैटेगरी में लगभग 132 नंबर, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में लगभग 130 नंबर आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, तो आपका ये एक सेफ स्कोर रहेगा। अगर हम एससी कैटेगरी की बात करें तो लगभग 120 नंबर और एसटी कैटेगरी की बात करें तो लगभग 110 नंबर। और अगर हम पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में बात करें ओएच कैटेगरी तो लगभग 95 नंबर, वीएच कैटेगरी लगभग 90 नंबर, एचएच कैटेगरी की अगर हम बात करें तो 50 मार्क्स और एमडी कैटेगरी की बात करें तो 50 मार्क्स। तो अगर ये स्कोर आपका आफ्टर नॉर्मलाइजेशन बन जाता है दोस्तों, तो आप बिल्कुल सेफ रहेंगे। और इससे कम नंबर भी अगर आपके पाँच नंबर कम है तो अभी आप अभी से प्रिपरेशन को जारी रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा है कि जो ये रिजर्व, रिजर्व कैटेगरी है आपकी, O H category, V H category, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, इनमें काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को पास किया जाता है। मेरा कहने का मतलब है, अगर आप जनरल में देखोगे दस गुना पास किया गया है, तो वहीं आपको इसमें हो सकता है पंद्रह गुना तक आपको पास कर दिया जाए, क्योंकि इसके पीछे कई सारे फैक्टर होते हैं, कई बार एग्जाम्पशन के, कई बार कैटेगरी गलत चूज़ करने के, तो इस वजह से आगे चल कर के थोड़ा सा इशू ना हो। तो कई बार ये आप देखोगे कि यहाँ पर जो है स्टूडेंट्स पास किए जाते हैं और फिर कुछ के लोग इसमें जनरल कैटेगरी में भी जाएंगे, जैसे जिन लोग के मार्क्स 135 बन गए तो वो जनरल कैटेगरी में इसमें जाते हैं, तो इस वजह से ही कट ऑफ जो है डाउन होने के चांसेस रहते हैं। तो इसका मतलब है कि जो मैंने कट ऑफ बताई आपको नब्बे पचानवे, इससे दस नंबर कम भी अगर आपके हैं, यानी कि लो स्कोर अगर आपका एट्टी के आसपास बन रहा है दोस्तों, तो कहीं ना कहीं आप अपना प्रिपरेशन जारी रखिएगा वी आई कैटेगरी और O H category eighty plus और अगर फोर्टी मार्क्स बन रहे हैं एच एच और एम डी में तो ये अपनी टायर टू की प्रिपरेशन को जारी रखिएगा, क्योंकि इतना नॉर्मलाइजेशन मिलने के चांसेस रहते हैं और फिर नॉर्मलाइजेशन से आपको हो सकता है कि आपकी कट ऑफ क्लियर हो जाए तो ये लोग जो हैं अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिएगा और एग्ज़ाम जो है आपका दिसंबर मंथ में हो सकता है, दिसंबर लास्ट तक आपका एग्ज़ाम टायर टू हो जाएगा। बाकी कोई और अन्य अपडेट होगी तो वो आप लोगों को बता दी जाएगी, वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगा, आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है दोस्तों। और कोई अपडेट होगी तो इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को बता दिया जाएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।